दोस्तों, यहाँ पर आप लोग लाइव प्रूफ देख सकते हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस का पेज यहाँ पर मिल चुका है और यहाँ पर लिखा है as per you profile we provide you offer of twenty five thousand. जी हाँ दोस्तों, ये यहाँ पर एज पर प्रोफाइल पच्चीस हजार का लोन मिला है और वो भी मैं बता दूं जीरो Cibil पर। ये कोई किसी और का मैंने यहाँ पर अप्लाई नहीं किया, मेरे खुद का घर का फैमिली मेंबर्स, मेरे पिताजी का जो है यहाँ पर Cibil जो है चेक करके मैंने यहाँ पर अप्लाई किया था उनके आईडी पर। तो उनका जो है लाइफ टाइम में कभी भी जो है लोन नहीं लिया था, फिर भी उनको पच्चीस हजार का लोन मिला है जीरो Cibil पर। आप लोग देख सकते हो तीन महीने के लिए यह मिला है और डिसबर्समेंट अमाउंट आप लोग देख सकते हो इक्कीस हजार आठ सौ का यहाँ पर अप्रूवल हुआ है। नीचे आप लोग देख सकते हो बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन भी आ चुका है। Our team reviews as per your profile we offer above amount यहाँ पर शो कर दिया है। तो ये जो भी लोन कंपनी है किस तरीके से आप लोगों को लोन प्रोवाइड करेगा वो मैं आप लोगों को वीडियो के अंदर बताऊंगा। और साथ ही साथ जो है यहाँ पर मैं एक और चीज बताना चाहता हूँ, यहाँ पर सिर्फ पैन कार्ड जो है नीड है, कोई आधार कार्ड की जरूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सिर्फ पैन कार्ड के थ्रू आप लोग लोन ले सकते हो। प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, एनबीएफसी है, कोई भी दिक्कत यहाँ पर होने वाले नहीं है। आप लोगों का अगर Cibil स्कोर नहीं है तो ये लोन कंपनी आप लोगों को लोन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों को डिटेल्स प्रोवाइड करूंगा, एप्लीकेशन का नाम भी वीडियो के अंदर बताऊंगा, कभी भी मैं बता सकता हूँ वीडियो के अंदर। अगर आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखोगे तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा, तो स्किप करके देखिएगा मत, नहीं तो आप लोगों को नुकसान होगा। यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन का नाम भी नहीं पता चलेगा और प्रोसेस भी आप लोग सही से अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो अगर मानो आप लोगों को लोन का जरूरत है, अगर आपको चाहिए पच्चीस हजार तक का लोन आप लोगों को मैं दिलवा सकता हूँ, तो आप लोग इस लोन एप्लीकेशन के थ्रू लोन ले सकते हो। मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। अगर नहीं मिलता है तो मैं आप लोगों को दिलवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर पूरा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा वीडियो के अंदर, पूरा देखना वीडियो, उसके बाद ही आप अप्लाई करना।
दोस्तों अगर आप लोगों का Cibil स्कोर जनरेट नहीं हुआ है फिर भी आप लोगों को लोन तो चाहिए। यहाँ पर आप लोगों को लगता है कि Cibil स्कोर ही आप लोगों को लोन प्रोवाइड करवा सकता है, लेकिन मानो जो लोग अभी तक नया है, जिनका Cibil स्कोर तैयार नहीं हुआ है, क्या उनको लोन नहीं मिलता है? उनको भी लोन मिलता है। कैसे मिलता है? आप लोगों को सही एप्लीकेशन तक पहुंचना पड़ेगा, तभी आप लोग जो है बिना Cibil का आप लोगों को लोन मिल सकता है। Cibil स्कोर अगर जनरेट नहीं भी हुआ है तो भी आप लोगों को इससे लोन मिलेगा। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा लोन एप्लीकेशन लाया हूं, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हो, पच्चीस हज़ार का लोन यहां पर अप्रूवल हुआ है, वो भी जीरो Cibil पर। Cibil रिपोर्ट जनरेट ही नहीं हुआ है। और ये किसी और का नहीं, मेरे घर का खुद का मेंबर का जो है यहाँ पर Cibil स्कोर के थ्रू ही यहाँ पर लोन अप्रूवल करवाए हैं, उनका डॉक्यूमेंट के थ्रू। यहाँ पर आप लोगों को डिटेल में दिखाने वाला हूँ। लाइफ में कभी भी जो है लोन नहीं लिया है, यहाँ पर Cibil स्कोर जनरेट ही नहीं हुआ है, फिर भी पच्चीस हज़ार तक का यहाँ पर लोन अप्रूवल हुआ है। आज आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ किस तरीके से अप्लाई करना पड़ेगा, कौन सा वो लोन एप्लीकेशन है, नाम मैं आप लोगों को वीडियो के अंदर बताऊंगा। वीडियो अगर पूरा ध्यान से देखोगे नाम भी आप लोगों को पता चलेगा। बेफालतू में आप लोग कमेंट करते हो कि नाम आप बताए नहीं हो, हर एक वीडियो में मैं एप्लीकेशन का नाम प्रोवाइड करता हूँ, आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखते नहीं हो, स्किप करके देखते हो, और वो नाम जो है जब जब मैं वो नाम बोलता हूँ तो वो स्किप हो जाता है पार्ट। तो आप लोगों को जो है पूरा इन्फॉर्मेशन अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोगों को ध्यान से पूरा चीज़ को देखना होगा। आप लोगों को डेफिनेटली इससे लोन मिलेगा, ये मैं आप लोगों को गारंटी दे रहा हूँ। Cibil स्कोर अगर जनरेट नहीं हुआ है लोन मिलेगा। साथ ही साथ एक और जो है चीज़ यहाँ पर सिर्फ पैन कार्ड यहाँ पर लगने वाला है, कोई आधार कार्ड का रिक्वायरमेंट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ पैन कार्ड होगा आपके पास तो आप लोगों को इससे पच्चीस हज़ार क्या, इससे ज़्यादा भी जो है लोन मिल सकता है। जैसे कि स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है, congratulations as per your profile we provide you a offer of twenty five thousand. तो पच्चीस हज़ार का ऑफर मिला है एज पर प्रोफाइल। अब आप लोगों का प्रोफाइल कैसा है, क्या आप वहां पर फील कर रहे हो, आपका सैलरी वहां पर क्या लिख रहे हो, उस तरीके बेसिस में आप लोगों को वहां पर लोन मिलेगा। अब मैं आप लोगों को डिटेल बताऊंगा कि कहां पर क्या लिखना होगा, वो आप लोग स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा, लोगों को डेफिनेटली जो इससे लोन मिलेगा, ये मैं आप लोगों को गारंटी दे रहा हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पच्चीस हज़ार का जो लोन अमाउंट है तीन महीने के लिए मिला है, क्योंकि पहला बात है यहाँ पर Cibil रिक्वायरमेंट नहीं है, Cibil जो है जीरो Cibil पर लोन मिला है। अगर मानो यहाँ पर पच्चीस हज़ार लोन दे रहा है और वो भी जीरो Cibil पर, Cibil रिपोर्ट तैयार हुआ ही नहीं है, तो यहाँ पर टेन्योर उतना ज़्यादा देगा नहीं, यहाँ पर इंटरेस्ट रेट भी थोड़ा सा हाई लग सकता है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो डिसबर्समेंट अमाउंट जो है इक्कीस हज़ार आठ सौ के आसपास जो है यहाँ पर डिसबर्समेंट होकर जाएगा उनके पास, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को स्टेप में दिखाने वाला हूँ, यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन भी आ चुका है, आप लोग नीचे देख पा रहे हो बटन पे। तो ये लोन एप्लीकेशन आप लोगों को प्ले स्टोर पर मिलेगा। एप्लीकेशन जो है जेन्युइन है, एनबीएफसी रजिस्टर्ड है, ठीक है, आरबीआई से लाइसेंस्ड है। तो आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं कि आप लोगों का डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पर कोई दिक्कत होगा, प्रॉब्लम होगा। डॉक्यूमेंट का यहाँ पर बात करूँ तो सिर्फ पैन कार्ड ही लगेगा, कोई आधार कार्ड की जरूरत नहीं है। तो ये लोन एप्लीकेशन आप लोगों को कहाँ पर मिलेगा, प्ले स्टोर पर मिलेगा, ये तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है। उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट मैं आप लोगों को करना चाहता हूँ, देखिए पूरा वीडियो अगर आप देख रहे हो तो अगर आप लोग नए हो, आप लोगों को लोन की जरूरत है, बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट नीड है, तो मेरे चैनल पर आप लोग सब्सक्राइब बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, आप लोगों को इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगा, क्योंकि हर रोज़ मैं दो से तीन वीडियोस में लाता हूं, आप लोगों को लोन के रिगार्डिंग वीडियोस में देता हूं। कौन सा लोन एप्लीकेशन अभी के टाइम में बेस्ट लोन प्रोवाइड करता है, आप लोगों को कर सकता है एज पर your Cibil. आप लोग डिफॉल्टर हो, आप लोगों के पास Cibil स्कोर नहीं है, या फिर जो भी है आप सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, स्टूडेंट्स हो, अनएम्प्लॉयड हो, सभी के लिए जो है लोन प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पर जो है वीडियोस बनाकर रखता हूँ। चैनल पर जाइएगा, बहुत सारे वीडियोज़ मैंने डाल कर रखे हुए हैं। अगर आपको लोन की नीड है तो आप लोग वहाँ पर जाके अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को डिटेल्स में समझा देता हूँ ताकि आप लोगों को जो है प्रोसेस पता चले कि कहाँ से कैसे आप लोगों को अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को मैं दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं अपने प्ले स्टोर पर आ चुका हूँ। प्ले स्टोर पर आप लोग देखो, जो भी फाइनेंस कंपनी का नाम है, मतलब कंपनी का मतलब एप्लीकेशन का नाम नहीं बोल रहा हूँ, ये जो भी है एक फाइनेंस लेंडर के साथ जुड़ा होता है ना। अब ये लेंडर का नाम आप लोग देख सकते हो, Devmuni leasing and finance limited, ये जो है इनका एनबीएफसी पार्टनर है, ठीक है। 3.9 का रेटिंग्स है, उतना खास रेटिंग्स नहीं है, उतना खराब भी रेटिंग्स नहीं है, ठीक है। 5 के रिव्यूज के ऊपर आया है, अच्छा ही माना जाता है। अगर सिबिल्स के मतलब जीरो Cibil पर अगर लोन मिल रहा है आप लोगों को, अच्छा ही है ये। One million plus downloads already हो चुका है इसमें। तो यहाँ पर कुछ स्क्रीनशॉट्स वगैरह है, आप लोगों को देखने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को डायरेक्टली बोलूँगा कि ये जो भी एप्लीकेशन है अपने फ़ोन पर इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। इंस्टॉल करते ही आप लोग जब ओपन करोगे तो सबसे पहला जो इंटरफेस आएगा रजिस्ट्रेशन का, ठीक है, आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हो। तो रजिस्ट्रेशन में आप लोगों को यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने के लिए बोला जा रहा है। अब ये मोबाइल नंबर कौन सा डालोगे, जो आधार कार्ड से लिंक है, आधार कार्ड पैन कार्ड से जो नंबर लिंक होगा वही वाला मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डालना। उसके बाद नीचे जो चेक बॉक्स है उसको टिक करना, टिक करके आप लॉगिन में क्लिक करना। लॉगिन में जैसे क्लिक करोगे आपके पास एक ओटीपी आएगा फोर डिजिट का, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना होगा। अगर मानो इसी फोन पे आपका सिम लगा हुआ है तो ऑटोमेटिक डिटेक्ट करेगा, अगर नहीं करता तो मैनुअली डालिएगा। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पे जैसे क्लिक करोगे नेक्स्ट पेज में आप लोगों को देखने को मिलेगा मेन डैशबोर्ड, जहाँ पर कुछ बैनर्स वगैरह देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर लोन कैसे लेना है। यहाँ पर बीच में एक बैनर आप लोगों को देखने को मिलेगा जहाँ पर टेन परसेंट कंप्लीट हो चुका है, जैसे कि मोबाइल नंबर आपने डाला था तो टेन परसेंट कंप्लीट हो चुका है। अब बाकी का जो है एटी नाइन्टी परसेंट जो है वो कंप्लीट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंस्टेंट पर्सनल लोन लिखा है और नीचे अप्लाई नाउ पे लिखा है। तो आप लोग अप्लाई नाउ पे जैसे क्लिक करोगे नेक्स्ट पेज में आप लोगों को लेके जाएगा जहाँ पर कुछ डिटेल्स देना पड़ेगा। अब डिटेल्स में क्या क्या चाहिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, एक दो तीन चार पाँच, पाँच डिटेल्स आपको कंप्लीट करना होगा। पहला नो डिटेल्स यहाँ पर पैन वेरिफिकेशन होगा, दूसरा होगा बेसिक इन्फॉर्मेशन, तीसरा होगा रेसिडेंशियल इन्फॉर्मेशन, चौथा होगा यहाँ पर इनकम डिटेल्स और यहाँ पर सेल्फी अपलोड, और आप लोगों को यहाँ पर लोन मिल जाएगा। अब डिटेल्स यहाँ पर जो है एक एक करके मैं फिल करूंगा। यहाँ पर जो है पहला जो डिटेल्स है पैन वेरिफिकेशन, मैं इसको क्लिक करूंगा। क्लिक करते आप लोगों को जो है नेक्स्ट पेज में देखने को मिल रहा है पैन का जो है ऑथेंटिकेशन करेगा। यहाँ पर आप लोगों को अपना पैन कार्ड का नंबर डालना पड़ेगा। तो सही तरीके से आप लोग पैन कार्ड का नंबर डालिएगा, ठीक है। पैन कार्ड का नंबर डाल के कंटिन्यू करिएगा। कंटिन्यू जैसे करेंगे तो आप लोगों को एक कंफर्मेशन आएगा कि आपका ये पैन कार्ड जो है ये सही आपने डाला है। कंफर्म करने के लिए यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन आएगा, तो कंफर्म कर लीजिएगा। अगर एडिट करना है कुछ गलत हो गया तो आप एडिट कर सकते हो यहाँ पर। तो कंटिन्यू करते हैं आप लोग नेक्स्ट पेज में देख पाओगे थर्टी परसेंट जो है यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर जो है पैन वेरिफिकेशन पे ग्रीन टिक हो चुका है, यहाँ पर ये कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट जो है बेसिक इन्फॉर्मेशन, बेसिक इन्फॉर्मेशन आप जैसे क्लिक करोगे, बेसिक इन्फॉर्मेशन में आप लोग देख पाते हो नाम लिखा है, मेरे घर का ही फैमिली मेंबर्स का नाम लिखा है यहाँ पर। अब यहाँ पर जेंडर पूछा जा रहा है, आप जेंडर सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ आप सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट करिएगा, ईमेल आईडी आप कोई भी ईमेल आईडी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ही हो जाएगा कंटिन्यू करना। कंटिन्यू करते ही आप लोगों को नेक्स्ट पेज में देखने को मिल रहा है यहाँ पर एड्रेस, एड्रेस आप लोगों को यहाँ पर देना होगा, रेसिडेंशियल एड्रेस जहाँ पर रह रहे हो as per your Aadhaar card आप लोगों को यहाँ पर एड्रेस डालना पड़ेगा। आधार कार्ड का डिटेल्स नहीं लेगा, लेकिन आधार कार्ड के बेसिस पर आप लोगों को यहाँ पर डिटेल्स डालना पड़ेगा। तो आप एड्रेस दोनों डाल दीजिएगा यहाँ पर। आपके घर के सामने कोई मंदिर, मस्जिद, दुकान, मॉल जो भी है आप वहाँ पर डाल दीजिए। लैंडमार्क पूछा गया है। अब पिन कोड यहाँ पर आप लोगों को बॉक्स में डालना पड़ेगा, ठीक है। पिन कोड सही तरीके से डालिएगा। पिन कोड जैसे डालोगे ऑटोमेटिक आपका स्टेट और सिटी चूज हो जाएगा, ठीक है। आपको चूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। और यहाँ पर जो है रेसिडेंशियल टाइप जो भी है ये आप लोग जैसे क्लिक करोगे, आप लोगों से पूछा जा रहा है क्या घर जो भी आप लोग, आप जो भी घर में रह रहे हो आपका खुद का है, पेरेंट का है, रेंटेड है, जो भी है, ठीक है। आप लोग हमेशा जो है यहाँ पर ओन्ड लिखना होगा। तो जैसे कंटिन्यू करोगे, कंटिन्यू करते हैं आप लोगों को नेक्स्ट पेज में देखने को मिलेगा इनकम डिटेल्स यहाँ पर पूछा जा रहा है। अब यहाँ पर जो भी है आप लोगों को पूछा जा रहा है कि आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या है, सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड। तो आप लोग कोई भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैं आप लोगों को बोलूंगा कि यहाँ पर सैलरीड ही रिकमेंडेड करता है, सैलरीड पे ही लोन मिलेगा। यहाँ पर अप्रूवल मिला है सैलरीड पे। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड करोगे तो आप लोगों का रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। तो सैलरीड क्लिक करना, सैलरीड क्लिक करके आपको मंथली इनकम यहाँ पर लिखने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पर मंथली इनकम आप लोग थर्टी थाउजेंड लिख देना, ठीक है। आप लोग कमा रहे हो नहीं कमा रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थर्टी थाउजेंड जो है मिनिमम जो है यहाँ पर लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि enter the current paying amount of EMI.
अभी आपका कोई भी ईएमआई अगर चल रहा है तो वो आप यहाँ पर लिखो, अगर नहीं चल रहा है तो आप जीरो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट सैलरी डेट, आपका जो भी नेक्स्ट सैलरी आने वाला है वो कब तक आने वाला है, तो नेक्स्ट मंथ का एक डेट दे दीजिएगा, बारह तारीख तक का आपको डेट देना पड़ेगा, क्योंकि सभी को पता है कि बारह तारीख पंद्रह तारीख के बीच में ही लोन जो भी है आपका सैलरी चला आता है। तो वो डाल के आप लोग यहाँ पर मोड ऑफ अमाउंट रिसीव करके आप लोगों को बैंक जो है करना होगा, क्योंकि कैश चेक नहीं देता है लोन, ठीक है, बैंक ही जो है ज़्यादा प्रेफर करता है। तो कंटिन्यू करना, कंटिन्यू जैसे करोगे नेक्स्ट पेज में आप लोगों को बोला जाएगा आपका सेल्फी, आप लोगों को एक सेल्फी लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर सिंपल सा जो है एक व्हाइट कलर का जो बटन दिख रहा है उसको क्लिक करेंगे तो कैमरा एक्टिवेट हो जाएगा। तो कैमरा एक्टिवेट होगा तो लाइटिंग वगैरह सही रख के एक क्लियर इमेज आप लोग एक सेल्फी ले लीजिएगा। जैसे सेव हो जाएगा यहाँ पर तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सेल्फी आ चुका है, ठीक है। तो सेल्फी आ गया है, यहाँ पर आप लोगों को सिंपल सा सेव करना है। सेव करते हैं आप लोगों को नेक्स्ट पेज में देखने को मिल रहा है सारा का सारा इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर मैंने डाला था वो सब कुछ ग्रीन टिक हो चुका है, हंड्रेड परसेंट मैंने कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पर जो है प्रीव्यू डिटेल्स पे जैसे क्लिक करोगे तो आप लोगों का जो भी डिटेल्स डाला गया था सब आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। सेल्फी का फोटो आएगा, नाम आएगा, ईमेल आईडी आएगा, पैन कार्ड आएगा, डेट ऑफ बर्थ आएगा, सब कुछ आप लोगों के सामने देखने को मिल रहा है। अब आप लोगों को नीचे क्या करना होगा, चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना होगा। अब आप लोगों का जो भी है एज पर your CIBIL ये चेक करेगा। यहाँ पर जैसे ही चेक करने के लिए क्लिक करता हूँ थोड़ा सा टाइम लगेगा। जब तक यहाँ पर टाइम आप लोगों को देता है लोडिंग होने में, मैं आप लोगों को इस एप्लीकेशन का नाम बता देता हूँ। इस एप्लीकेशन का नाम है भारत लोन। ये लोन एप्लीकेशन अभी के टाइम में आप लोगों को लोन प्रोवाइड कर सकता है। अगर आपका जीरो CIBIL है तो भी ये लोन आप लोगों को प्रोवाइड करेगा सिर्फ पैन कार्ड पर। आप लोगों को प्ले स्टोर पर मिलेगा, भारत लोन के नाम से सर्च करोगे तो आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पर एलिजिबिलिटी चेक हो जाएगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कॉन्ग्रेचुलेशंस का पेज आ चुका है। लिखा है as per your profile we provide you an offer of twenty five thousand, पच्चीस हज़ार का जो है यहाँ पर ऑफर मिला है, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है। और लोन का अमाउंट दिख रहा है, कितने महीनों के लिए मिल रहा है और डिसबर्समेंट होकर कितना मिलेगा वो दिख रहा है। तो यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट पे जैसे ही क्लिक करूंगा बैंक अकाउंट पे, तो यहाँ पर नेक्स्ट पेज में देखने को मिल रहा है कि आप लोगों का बैंक का डिटेल्स पूछा जा रहा है, अकाउंट का नंबर कंफर्म करना पड़ेगा, अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड, ये सब कुछ आपको पासबुक पे मिल जाएगा, ठीक है। अगर नहीं मिलते तो आप बैंक में कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, वो सब कुछ आप लोगों को डिटेल्स दे देगा। अब जैसे ही आप यहाँ पर प्रोसीड टू ट्रांसफर करोगे तो आपके बैंक अकाउंट पर ट्रांसफर हो जाएगा पैसा। थोड़ा सा टाइम लगता है, चालीस पैंतालीस के मिनट के आसपास जो है यहाँ पर लग सकता है टाइम। यहाँ पर मैं लोन अप्लाई नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे लोन की ज़रूरत नहीं है। मैंने सिर्फ ट्राई किया था कि मैं देखता हूँ कि भाई जीरो CIBIL पर ये मिलता है क्या, सच में ही मिल रहा है। इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ कि ये लोन एप्लीकेशन अभी के टाइम में आप लोगों को लोन प्रोवाइड कर सकते हैं। कोई नया लोन एप्लीकेशन नहीं है, पुराना है, अभी भी प्ले स्टोर पर है, इसका जो है एनबीएफसी के साथ जुड़ा हुआ है। तो अगर आप लोगों को लोन की ज़रूरत है तो आप लोग इससे लोन ले सकते हो आराम से, ठीक है। आप लोगों को अच्छा खासा जो है लोन का अमाउंट मिल सकता है एज पर your profile. आप लोग इसमें जरूर जरूर जो है अप्लाई करिएगा। लोन एप्लीकेशन का नाम मैंने बता दिया आप लोगों को, लोन एप्लीकेशन का नाम है भारत लोन। जी हाँ दोस्तों, भारत पे नहीं, भारत लोन, चीज़ को समझे, नहीं तो बहुत बार बहुत लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये जो भी लोन कंपनी है ये आप लोगों को लोन प्रोवाइड करेगा। मैंने आप लोगों को सब कुछ डिटेल वाइज बता दिया है दोस्तों। ट्राई जरूर करिएगा, अगर आप लोगों को लोन मिलता है तो कमेंट में जरूर बताइएगा कितना लोन आप लोगों को मिल रहा है एज पर your profile.
ताकि लोगों को भी पता चले कि हाँ यहाँ पर लोन मिल रहा है। नहीं भी मिल रहा है तो भी आप लोग यहाँ पर कमेंट करिएगा, मैं आप लोगों को हेल्प कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों को लोन की ज़रूरत है, बहुत सारे लोग जो है हर रोज़ जो है हज़ारों कमेंट्स करते हैं, लोन की ज़रूरत है, लोन दे दो भाई, लोन दे दो भाई। तो देखिए सभी का जो है रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं हो पाता है, जितना हो सके मैं करता हूँ, ठीक है, लेकिन टाइम लगेगा। आप लोगों को भी लोन चाहिए, मुझे पता है, टाइम दीजिए थोड़ा सा, मैं आप लोगों को लोन अप्रूवल करके दे दूंगा। दोस्तों यहाँ पर जो भी वीडियो के थ्रू आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मैंने प्रोवाइड किया है, अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।